Hi friends, welcome to studieswithjoy. आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। और आज का हमारा टॉपिक है 9th स्टैंडर्ड का मैथमेटिक्स पार्ट 1 का चैप्टर नंबर 4 Ratio and proportion का प्रैक्टिस सेट 4.3 का पार्ट 3। पार्ट 1, पार्ट 2 इन दोनों प्रैक्टिस, इस प्रैक्टिस सेट का देखा था। ये प्रैक्टिस सेट छोटा है लेकिन हमने इसका कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा बड़ा है और सम्स बहुत लेंदी होते हैं, इसलिए मैंने इसे 3 पार्ट में डिवाइड किया था। आज के पार्ट में हम अब इस प्रैक्टिस सेट को कंप्लीट करने वाले हैं, सो डोंट वरी और इसे पूरा देखिएगा क्योंकि इसमें बहुत इंटरेस्टिंग सम्स है, बहुत मज़ा आएगा। और जिन्होंने पार्ट 1 और पार्ट 2 नहीं देखा, आई रिक्वेस्ट कि मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, आप जाके पहले वो देखिए क्योंकि पार्ट 3 भी उसी से रिलेटेड होगा। तो let's begin with our topic. और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को, अ, इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं हम लोग का जो बाकी का पार्ट था क्वेश्चन नंबर 4 का, यानी कि third sum, fourth sum, fifth sum, six sum जो अभी हम लोग करेंगे। तो थर्ड सम क्या है चलिए देखते हैं। बोलता है कि two x plus one was the whole square plus two x minus one the whole square upon two x plus one the whole square minus two x minus one the whole square is equals to seventeen upon eight. मतलब आपको देख के ही मालूम पड़ रहा है कि कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाइड है और कंपोनेंडो डिविडेंडो ही करने की जरूरत है क्योंकि इसमें ऊपर माइनस नीचे प्लस तो नहीं दिख रहा, लेकिन इसमें क्या है तो होल होल स्क्वायर यूज किया है। अब वो कैसे करेंगे, इसे इक्वेशन को कैसे तोड़ेंगे, अभी हम लोग सीखते हैं। सबसे पहले इन्हें दो बड़े-बड़े ब्रैकेट्स, स्क्वायर ब्रैकेट्स में लिख देंगे और बीच में, अ, साइंस डाल देते हैं। Therefore two x square, two x plus one the whole square plus two x plus one the whole square upon two x plus one the whole square plus two x minus one the whole square plus, हमने क्या किया है, हमने इसमें वापस कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई किया, पहले से अप्लाइड था जैसे कि हम लोग अभी हर सम में करते आ रहे हैं, अब इसमें भी वही करेंगे। हम लोग लिखेंगे बाय कंपोनेंडो डिविडेंडो, तो ये प्लस ये नीचे वाला जो हमने यहाँ पर लिखा ब्रैकेट में, स्क्वायर ब्रैकेट्स इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले से कर्ली ब्रैकेट्स यूज के कर दिए गए। फिर नीचे ये माइनस ये वाला, अभी के लिए ब्रैकेट में तो अभी माइनस ही रखना, हम लोग को साइन चेंज करना तो है इसका, ओके। तो अभी इसे equals to 17 plus 8 upon 17 minus 8, इसको भी हमने कर दिया कंपोनेंट डिविडेंड अप्लाई तो करना पड़ेगा दोनों साइड, तो 17 प्लस 8 अपॉन 17 माइनस 8 कर दिया। अब इसे थोड़ा सॉल्व करते हैं, ब्रैकेट्स निकाल देते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट्स।
इस तरह ऊपर वाले में तो कुछ चेंजेस नहीं होंगे, लेकिन नीचे वाले में two x plus one the whole square plus two x minus one the whole square minus two x plus one the whole square, इस वाले साइन को कुछ नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो अंदर था ब्रैकेट के अंदर, और इस वाले साइन को हो जाएगा यहाँ पर जो माइनस था वो हो जाएगा प्लस ड्यू टू बाहर माइनस था, और ये two x minus one the whole square. अब बहुत कुछ कर सकते हो यहाँ पर, seventeen plus eight is twenty five and seventeen minus eight is nine. तो अभी हम लोग बहुत कुछ कैंसलेशन कर सकते हैं यहाँ पर अभी, जो अभी हम लोग करने भी वाले हैं। देखिए two x plus one the whole square यहाँ पर है, तो यहाँ पर two x minus one the whole square plus minus cancel हो जाएगा, ये वाला और ये वाला आप कैंसिल कर सकते हैं। फिर minus two x minus one the whole square और ये वाला नीचे वाला, ये दोनों भी कैंसिल हो जाएंगे। तो बचता क्या है ऊपर, दो two x plus one the whole square, ये दोनों बचते हैं, ये वाला और ये वाला, और नीचे बचता है ये वाला और ये वाला, बाकी सब कैंसिल हो जाएगा। तो हम लोग इन दोनों को मल्टीप्लाई करने की या फिर प्लस करने की जगह पे हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं कि two into two x plus one square, वो एक ही बात हुई ना, दो लिख रहे हैं हम लोग, दो है तो हमने उसमें सिर्फ साइड में टू लिख दिया और एक बार लिखना। ऐसे ही आपको यहाँ पर भी नीचे भी two into two x minus one square, मतलब उसका ये दर्शाता है कि वो दो है, is equal to twenty five upon nine. अब क्या ऊपर नीचे टू टू कैंसल, वो भी हम लोग को नहीं करना पड़ा, इसलिए हमने ऐसे लिखा कि टू, अभी ये भी कैंसिल हो जाता है। अब बच्चा तो इतना ही बचा है, is equal to twenty five upon nine. अब स्क्वायर रूट हम निकालते हैं, क्योंकि 25 और 9 दोनों ही परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स है, 25 5 का स्क्वायर है और 9 3 का स्क्वायर है, तो दोनों का ही हम लोग हम लोग ये इधर से स्क्वायर निकालने के लिए हम लोग यहाँ पर कभी स्क्वायर रूट निकालते हैं हम लोग को, क्योंकि एक्स फाइंड आउट करना तो जितना कट सकते हैं उतना कट करना ही है हमें। तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे taking square root on both the sides. तो अभी यहाँ पर हो जाएगा two x plus one upon two x minus one is equals to plus minus five upon three. ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि वी आर नॉट, हमको नहीं पता कि ये प्लस है कि माइनस होगा five upon three, we don't know in this case. ऐसे केसेस में हम लोग को नहीं मालूम पड़ रहा कि ये प्लस है कि माइनस है। सो देयरफॉर इस तरह लिखने से मतलब होता है कि two x plus one upon two x minus one is equals to five upon three, that is plus five upon three, और two x plus one upon two x minus one is equals to minus five upon three. ये समय थोड़ा ये स्टेप याद रखिएगा। देयरफॉर अब हम लोग इस इन दोनों साइड्स पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं, ये और ये और ये और ये, और इस साइड में ये और ये और ये और ये। तो three into two x plus one is equals to five into two x minus one, and here three into two x plus one is equals to minus five into two x minus one.
और बीच में लिखना आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, हम लोग या फिर बता रहे हैं। तो देयरफॉर हम लोग को इसे सॉल्व ही करना है, इधर मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, आपको पता ही है, हमने बहुत बार किए है। आपको सिर्फ ये सॉल्विंग कर देनी है। साइंस में यहाँ पर ध्यान रखना है, ये माइनस है तो ओके, तो आपको मिल जाएगा कि, अ, x is equals to 2 और x is equals to two upon sixteen, that is x is equals to one upon eight. तो हम लोग को इसके लिए दो सोल्यूशंस मिले हैं, x is equals to 2 और x is equals to one upon eight is the solution of the given equation. एक नोट में आपको बता दूं कि answer given in the text book is x is equals to 2, however as per our calculation, मतलब हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से आपके टेक्स्ट बुक में दिया है 2, लेकिन हमारे कैलकुलेशन के हिसाब से वो और, अ, वन अपॉन एट भी हो सकता है, अगर हमने, हमने इसे क्रॉस चेक भी किया है, हाँ, तो उस हिसाब से ये कुछ भी हो सकता है, 2 भी हो सकता है कि वन अपॉन एट भी हो सकता है। अब हम लोग फोर्थ वाले पर जाते हैं। फोर्थ वाला और भी इंटरेस्टिंग, क्योंकि इसमें रूट आता है, जिसे देखकर स्टूडेंट्स बोलते हैं बाप रे रूट वाला आ गया, ओमिट ओमिट ओमिट, लेकिन नहीं, बहुत सिंपल है, कुछ स्टेप्स में बहुत सिंपल हो जाएगा। क्या है question, root four x plus one plus root x plus three upon under root four x plus one minus under root x plus three is equals to four upon one. क्या है यहाँ पर, पहले से कंपोनेंट डिविडेंड अप्लाइड है, हम लोग जैसे हमेशा करते आए हैं कंपोनेंट डिविडेंड वापस अप्लाई कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, root four x plus one plus four root x plus three plus, ये यहाँ पर ब्रैकेट में डाल देना, हमको बहुत बड़े बड़े नंबर्स हैं, plus root four x plus one minus root x plus three, फिर नीचे भी root four x plus one plus root x plus three minus four root four x plus one minus root x plus three is equal to, यहाँ पर भी हम लोग कंप्यूटर डिविडेंड अप्लाई करेंगे, four plus one upon four minus one. क्या होता है इसका, four plus one is five and four minus one is three यहाँ पर आ जाता है, और यहाँ पर ब्रैकेट्स निकाल देते हैं, साइंस थोड़ी चेंज हो जाएगी नीचे वाले की, नीचे ऊपर तो सेम रहेगा, नीचे ये प्लस ये माइनस प्लस हो जाएगा, ये वाला जो माइनस था वो यहाँ पर प्लस हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर बाहर माइनस है ना। अब बहुत कुछ कैंसिल होने वाला है, लास्ट सम की जैसे ही करना है ये भी। अ, देखिए, अ, root four x plus one और minus root four x plus one cancel, root x plus three के साथ, अ, कुछ भी कैंसिल नहीं हो सकता, नहीं हो सकता है यहाँ पर रूट एक्स प्लस थ्री और ये minus root x plus three cancel.
तो अंत में कैंसिल सब कुछ होने के बाद बचता है ऊपर दो root four x plus one बचते और नीचे दो रूट एक्स प्लस थ्री बचते। तो हम लोग ऐसे लिखेंगे जैसे कि हमने पहले भी किया था लास्ट सम में कि two root four x plus one and two root x plus three is equal to five upon three. अब टू टू कैंसिल, हमारा और भी काम आसान। ऊपर नीचे जो भी सेम होते हैं वो कैंसिल कर सकते हैं। टू वन जा टू वन जा four x plus three root four x plus three upon root x plus three. यहाँ पर रूट निकालना मत अभी, हाँ आपको रूट अभी हम निकालेंगे, अभी हमको रूट नहीं चाहिए। और फाइव अपॉन थ्री को वो हम लोग को स्क्वायर करना पड़ेगा। अब मैं आपको एक बात समझाता हूँ, हमने सीखा है, आपने सीखा होगा शायद कि जिसका भी जो रूट होता है ना, अगर मैं बोलूँ रूट टू का square, that is nothing but two, root two into root two is root four, root four का मतलब स्क्वायर रूट निकालेंगे तो टू होता है। तो अगर कोई भी नंबर का स्क्वायर करेंगे तो वो रियल नंबर हो जाएगा, कोई भी रूट नंबर का। तो यहाँ पर भी हम लोग इसका स्क्वायर करेंगे इन दोनों का, ये दोनों साइड स्क्वायर कर देंगे तो ये जो साइड है इनमें से रूट निकल जाएगा। तो हम लोग लिखेंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, देयरफॉर ये हो जाएगा four x plus one upon x plus three, तो यहाँ पर स्क्वायर हो जाएगा, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर थ्री का स्क्वायर हो जाएगा नाइन। देयरफॉर अभी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन जो हमने अभी तक किया ही है, ये यहाँ पर और ये इसके साथ मल्टीप्लिकेशन आप जानते ही होंगे, इसलिए मैं आपको ये समझाता नहीं हूँ। तो देयरफॉर एक्स हमको मिल जाएगा six and therefore x is equal to six is the solution of the given equation. Third और फोर्थ एकदम सिमिलर थे एक दूसरे से और बहुत ही जल्दी हो भी गए। तो आई होप कि आपको उसमें कुछ डाउट नहीं है, अगर डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ सकते हैं। फिफ्थ सम देखते हैं, ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है। Four x plus one the whole square plus two x plus three the whole square upon four x square plus twelve x plus nine is equals to sixty one upon thirty six. बहुत ही बड़े बड़े नंबर्स है यार, लेकिन यहाँ पर हम लोग को ना आपको देख के ही मालूम पड़ रहा है क्या अप्लाई हुआ है पहले से, हमको देख के मालूम पड़ता है। कंपोनेंट डिविडेंड हो तो अप्लाई नहीं हुआ, ना ही कंपोनेंट है, ऊपर प्लस जरूर है लेकिन नीचे वो ये होना चाहिए, जो डिनोमिनेटर वो ही होना चाहिए, तो कुछ और ही है नीचे, तो वो भी अप्लाई नहीं हुआ। डिविडेंडो उसका तो सवाल ही नहीं उठता, बीच में माइनस ही नहीं है। तो इसमें से अल्टरनेटिव इंडिपेंडेंट तो हम लोग यहाँ पर देख नहीं सकते, हमको पता नहीं है। तो अभी इसमें से कुछ भी अप्लाई नहीं हुआ प्रॉपर्टी। तो अगर हम लोग सब में अभी अभी तक क्या करते थे, कंपोनेंट डिविडेंड अप्लाइड है उसको वापस अप्लाई करते थे, लेकिन अभी कुछ मालूम ही नहीं कि कौन सा अप्लाइड है, तो कैसे अप्लाई करेंगे वापस। यहाँ पर एक फॉर्मूला हमें काम आएगा जो आपको याद होना बहुत इंपॉर्टेंट है इस तरह के सम्स के लिए। तो पहले हम लोग देखेंगे four x plus one the whole square, ये इसका एक आप देख सकते हो नीचे वाला ये जो स्टेटमेंट है, मतलब जो नंबर्स है क्या है, four x square plus twelve x plus nine.
ये एक फॉर्मूला पे बेस्ड है, कैसे मालूम पड़ा मुझे ये वाला फॉर्मूला आप देखिए, तो a plus b the whole square का फॉर्मूला क्या होता है, a square plus two a b plus b square. तो ये भी a plus b the whole square का ये फॉर्मूला में फॉर्म में, उस फॉर्म में हम बोल सकते हैं। ठीक है, ए स्क्वायर यानी कि ए ये है उसका square, b plus two a b यानी कि two a b plus b square, मतलब ए क्या होगा टू, तो जिसका स्क्वायर है फोर और टू एक्स होगा ए, ताकि फोर एक्स स्क्वायर आएगा, और बी होगा थ्री जिसका आएगा नाइन, तो और four into three is twelve and four x था तो ट्वेल्व एक्स आया। तो हम लोग को इससे मालूम पड़ता है कि टू एक्स और थ्री है ए और बी इसमें, जो यानी कि जो नंबर यूज किया गया है और वो यहीं पर है टू एक्स प्लस थ्री, मतलब इस सम में कंपोनेंडो ही डिविडेंड कंपोनेंडो ही यूज किया है, लेकिन उसको इस तरह इस फॉर्म में स्प्लिट करके लिखा गया है, वो फॉर्मूला के फॉर्म में, लेकिन कंपोनेंडो कंपोनेंडो यूज किया गया है, डिविडेंडो नहीं है, सिर्फ कंपोनेंडो वाला प्रॉपर्टी यूज किया है। देखो यहाँ पर भी two x plus three the whole square है। जब हम लोग को यहाँ से मालूम पड़ता है, देखो क्या फॉर्मूला क्या है, a square plus two a b plus b square is equal to a plus b the whole square. हाँ, तो अभी यहाँ पर अब अच्छे से देखो ये स्क्वायर एक्स स्क्वायर, अब हम लोग इसे एक्स हम लोग पहले इसे ये कर लेते हैं, देखो इसको ए मान लेते हैं, इसको टू ए बी मान लेते हैं और इसको बी मान लेते हैं। हाँ, तो अभी ए का स्क्वायर हुआ है, हम लोग को कैसे मालूम पड़ रहा है, एक्स का स्क्वायर हुआ होगा तभी वो एक्स स्क्वायर हुआ होगा, मतलब किसी के साथ एक्स था एक नंबर के साथ और उसका स्क्वायर किया तो हम लोग को एक्स स्क्वायर और वो नंबर फोर है, तो कौन से नंबर का स्क्वायर फोर होता है, टू, तो टू एक्स का स्क्वायर करेंगे तो फोर एक्स स्क्वायर मिलेगा। अब थ्री किसका स्क्वायर है ना, सॉरी थ्री क्या, नाइन किसका स्क्वायर है, थ्री का, तो यहाँ पर थ्री होगा बी में, तो ए मिल गया टू एक्स और बी मिल गया थ्री। और अगर हम लोग टू एक्स और थ्री को यानी कि A B two A B यानी कि जिसे मल्टीप्लिकेशन किया था टू एक्स और थ्री, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब two into two x into three, तो two into three two x is four x into three is twelve x, तो वो हम लोग को यहाँ बीच में मिल गया। तो हम लोग को प्रॉपरली मालूम पड़ चुका है कि कौन सा यहाँ पर आएगा two x plus three the whole square, क्योंकि a plus b the whole square हम लोग उसको रिप्लेस कर सकते हैं इससे, क्योंकि वो इसका फॉर्मूला है और ये दोनों इक्वल एक ही है, तो मतलब इसमें कंपोनेंट अप्लाइड है। अब जब कंपोनेंट अप्लाइड है, हम लोग को सिर्फ एक्स ढूंढना है, तो हम लोग डिविडेंडो का इस्तेमाल करेंगे, जिससे बहुत कुछ कट जाएगा, क्योंकि माइनस आ जाता है ना।
तो हम लोग लिखेंगे four x plus the one the whole square plus two x plus three the whole square minus two x plus the three the whole square upon two x plus three whole square. यहाँ पर भी अप्लाई कर देंगे डिविडेंडो, sixty one minus thirty six upon thirty six. And अब हम लोग बहुत कुछ कैंसिल कर पाएंगे, यहाँ पर बहुत कुछ कैंसिल हो जाएगा। ये देखिए, ये, ये प्लस से और ये माइनस से, ये दोनों ही कैंसिल हो जाते हैं, तो बस इतना ही बचा, ये दोनों बचे, यानी कि four x plus one the whole square upon two x plus three the whole square, sixty one minus thirty six is twenty five and thirty six is thirty six. अब इनका स्क्वायर निकालने के लिए हम लोग टेकिंग आउट स्क्वायर रूट ले लेंगे, क्योंकि ये दोनों भी परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स है। फिर से लास्ट सम जैसा, थर्ड सम जैसा हो जाएगा। ये four x plus one upon two x plus three is equals to plus minus five upon six, twenty five का स्क्वायर रूट फाइव और थर्टी सिक्स का स्क्वायर रूट सिक्स है। अब यहाँ पर प्लस माइनस आया है क्योंकि हमको पता नहीं है कि वो प्लस है कि माइनस है, प्लस फाइव अपॉन सिक्स है कि माइनस फाइव अपॉन सिक्स है, डोंट नो। तो हम लोग यहाँ पर नीचे क्या लिखेंगे, हम लोग कुछ और नहीं लिखने वाले, यहाँ पर लिखने वाले हैं कि four x plus one upon two x plus three is equal to five upon six और four x plus one upon two x plus three is equal to minus five upon six. Directly cross multiply करना है, ये इसके साथ, ये इसके साथ, ये इसके साथ, ये इसके साथ। आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको आंसर आ जाएगा x is equal to nine upon fourteen और x is equal to twenty one upon thirty four is the solution of the given equation. Okay, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था। ओके, तो देखिए यहाँ पर हम लोग सिक्स्थ वाला देखते हैं, that is three x minus four the whole cube minus x plus one the whole cube upon three x minus four the whole cube plus x plus one the whole cube is equal to sixty one upon one eighty nine. Simply हम लोग को यहाँ पर देख के ही मालूम पड़ता है कि इन्वर्टेंडो अप्लाइड है, ऊपर पहले कंपोनेंट डिविडेंडो अप्लाई किया होगा, ऊपर प्लस नीचे माइनस होगा, उसे इन्वर्टेंडो अप्लाई कर दिया तो ऊपर, ऊपर माइनस और नीचे प्लस आ गया है। तो पहले से इन्वर्टेंडो अप्लाइड है, उसको वापस इन्वर्टेंडो कर देते हैं और ऊपर प्लस लेते हैं नीचे माइनस लेते हैं, ताकि कंपोनेंट डिविडेंडो जब अप्लाई करेंगे वापस तब इजी हो जाएगा ना हमारे लिए के लिए। तो पहले हम इन्वर्टेंडो अप्लाई करेंगे, देखिए मैंने अप्लाई कर दिया यहाँ पर, तो ये ऊपर आ जाएगा, तो हो जाएगा three x minus four the whole cube plus x plus one the whole cube upon three x minus four the whole cube minus x plus one the whole cube by invertendo. यहाँ पर भी इन्वर्टेंडो हो जाएगा, वन एट्टी अपॉन सिक्सटी वन हो जाएगा, one eighty nine upon sixty one. अब यहाँ पर आप देख सकते हैं हम लोग करेंगे कंपोनेंडो डिविडेंडो अप्लाई, वापस अप्लाई कर रहे हैं three x minus four the whole cube plus x plus one the whole cube plus three x minus four the whole cube minus x plus one the whole cube, यहाँ पर नीचे three x minus four the whole cube plus x plus one the whole cube, यहाँ पर माइनस आ जाएगा three x minus four the whole cube minus x plus one the whole cube, यहाँ पर माइनस वाली साइन बदल जाएगी, सिर्फ इतना ही डिफरेंस होगा। यहाँ पर भी कंपोनेंट दूसरी साइड भी अप्लाई हो जाएगा, one eighty nine plus sixty one upon one eighty nine minus sixty one.
रीज़न मत लिखना भूलिएगा। अब यहाँ पर ब्रैकेट्स निकाल देते हैं, वो बड़े बड़े square brackets. Three x minus four the whole cube plus x plus one the whole cube plus three x minus four the whole cube minus x one x plus one the whole cube overall same ही है। Three x minus four the whole cube plus x plus one the whole cube minus three x minus four the whole cube, यहाँ पर माइनस प्लस हो जाएगा, that will become x plus one the whole cube. यहाँ पर इनको, इनको प्लस करेंगे तो टू फिफ्टी है, तो इनको माइनस करेंगे तो यहाँ पर वन ट्वेंटी एट आता है। ओके, तो अब यहाँ पर देखिए बहुत कुछ कैंसिल वापस होने वाला है। देखिए प्लस माइनस सारे कैंसिल हो जाएंगे, ऊपर नीचे सेम टू सेम भी कैंसिल हो सकता है। और लास्ट में आपको कैंसिलेशन के बाद मिलेगा दो ऊपर दो बचेंगे, two into three x minus four the whole cube, मतलब ऊपर दो ऐसे बचेंगे और नीचे दो एक्स प्लस वन बचेंगे। तो that will write be two into x plus one the whole cube. और यहाँ पर और हमने क्या किया है, इनको सिंप्लीफाई कर दिया। वन ट्वेंटी फाइव टू ज़ा two fifty, one twenty eight into two, sorry not sixty four two ज़ा वन ट्वेंटी एट। ऐसा क्यों किया मैं बताता हूँ। ऐसा करने से ना यहाँ पर भी टू टू कैंसिल, यहाँ पर भी ऊपर नीचे टू टू कैंसिल, तो ये भी और छोटे नंबर बन जाएंगे हमारे लिए। तो ये थोड़ी सी ट्रिक है जो मैंने आपको बताई है, ओके, याद रखिएगा। टू टू कैंसिल, यहाँ पर भी टू टू कैंसिल, तो हमको मिल गया three x minus four the whole cube upon x plus one the whole cube is equal to one twenty five upon sixty four. अब दोनों ही, ये दोनों ही परफेक्ट स्क्वायर नंबर्स है और यहाँ पर से हम लोग को क्यूब निकालना है। ये दोनों परफेक्ट क्यूब नंबर्स भी है एक्चुअली, ये फोर का ये फाइव का क्यूब है। तो यहाँ से हम लोग को क्यूब निकालना है, तो हम लोग लिख देंगे taking cube root of both sides, तो that for three x minus four upon x plus one is equals to, इसका क्यूब है फाइव क्यूब रूट और इसका क्यूब रूट है फोर। सिंपल जो हमने अभी तक किया है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ये इसके साथ ये इसके साथ, सिंपली आप कर सकते हैं आई होप। तो आपका, आपको मिल जाएगा फिर x is equals to three, therefore x is equals to three is the solution of the given equation. Therefore हम लोग का प्रैक्टिस सेट 4.3 इसके साथ हाँ, फाइनली कंप्लीट होता है। तीन पार्ट्स में मैंने वीडियो, अ, डिवाइड करने के बाद हम लोग को भी कंप्लीट हुआ। तो अगर आपको कोई डाउट है अभी भी इसमें तो आप ज़रूर हमें, अ, कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो इसको लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।